वर्क बुक रेंबो क्लास 3 लेशन 10 वन एंड मैनी इस लेशन में हम वन एंड मैनी अर्थात सिंगुलर और प्लूरल के बारे में जानेंगे तो जैसे लोक रीड एंड राई देखो पढ़ो और लिखो देखकर पहले पढ़ना है फिर लिखना है जैसे यहाँ एक कप है तो और यहाँ एक से जादा कप है तो इसका आंसर होगा कप्स इसी तरह से एक गुलाब है रोज एक से जादा गुलाब है रोज एक रैट है तो रैट और एक से जादा है तो रैट्स इसी तरह से अगलाब question है Read, write and draw the picture तो इसको परना है, लिखना है और picture को draw करना है तो जैसे यहाँ है hand यहाँ एक से ज़्यादा hand है hands ऐसे यहाँ है cat और यहाँ हो जाएगा cats आप एक से ज़्यादा cats यहाँ बना देंगे और यहाँ लिख देंगे cats इसी तरह से apple, तो यहाँ one apple बना लेंगे और यहाँ apples है, तो तीन apple बने हो गया है अगला question add es to each word and make it plural es जोड़कर plural बनाना है जैसे box, एक example दिया है boxes, es जोड़ गया है इसी तरह से अब यहाँ लिखाए glass तो बनाएंगे glasses es जोड़ देंगे bus, buses watch, watches es जोड़कर ऐसे प्लिउना बना अगला question है look at the picture carefully इन pictures को ध्यान से देखना है अब now write the words in the correct column अब इस picture को देखकर यहाँ one और money जो one है उसको one की नीचे लिखेंगे जो one से जादा है उनको money के नीचे लिखेंगे तो यहाँ sun one है यहाँ one के नीचे लिखेंगे bag one है तो one के नीचे इसी तरह से umbrella और camel one one है तो इनको one के नीचे लिखेंगे और जो one से जादा है जैसे orange, kites, parrots और ducks यहाँ चित्र को देखकर आप इनको यहाँ पर लिख लेंगे अगला प्रसुद add sres and write in their correct box s या es लगार कर correct box में लिखना है यह सब्द दिये गए है जैसे flower, flower means pool, brush, brush means brush girl, girl means ladki, glass means glass, box means box cup means cup, tomato means tomato, mango means arm boy means ladka, cap means topi अब इनको yes या es लगा कर लिखना है किस में किस में yes लगेगा यहाँ हमने लिख दिया जैसे cup है तो cups, flower में yes जोड़ेंगे flowers, girls, boys, caps और yes किस में लगेगा boxes, brushes, glasses, tomatoes, mangoes इस तरह से इसको कर लिखेंगे अगला question है यहाँ बाट यहाँ लिखेंगे one word यहाँ one two three, three words है यहाँ लिखेंगे three words इसी तरह से बाट one है तो one बाट यहाँ तो बाट है तो two bats next है यह flower pot है तो लिखेंगे one flower pot और यहां है four, तो यहां लिखेंगे four flower pot, four flower pots, यहां one book है, तो one book, यहां three है, तो three books, इसी तरह से one ball, और यहां one to three, three balls, इस तरह से इसको देखकर आप पूरे अभ्यास को कल सकते हैं.